दोस्तों आज की इस Video बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। एक Latest News मैं आप लोगों के लिए लेके आऊँ और बड़ी खबर आप लोगों के लिए होने वाली है, क्योंकि Loan Moratorium को एक्सटेंड कर दिया गया है, लेकिन कितनी तारीख तक एक्सटेंड किया ये आप लोगों को मैं ये Video में बताने वाला हूँ। और उसी के साथ साथ कुछ बदलाव भी आए, उस बदलाव के बारे में भी हम इस Video में जानने वाले। दोस्तों एक छोटा सा Video होने वाला है, लेकिन आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होने वाला है, इसलिए मैं Video लाने की सोचा। तो दोस्तों चलिए मैं आज की इस Video में आप लोगों को जो भी चीज़ें बताऊँगा आपको स्टार्ट से लेकर आखिर तक देखना है विदाउट स्किप किए। तो नमस्कार दोस्तों, मैं विनोद पवार और आप देख रहे हैं today's knowledge digital marketing expert. तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो आप मेरे मोबाइल की स्क्रीन पे आ चुके हो और आज मैं आप लोगों को Loan Moratorium 3 पॉइंट यानी Moratorium 3.0 के Latest News के बारे में बताने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे लोगों को सुप्रीम कोर्ट के जो भी हियरिंग चल रही है, जो भी फैसला आने वाला है, उसके ऊपर बहुत सारे लोगों को नज़र थी, लेकिन आज एक ऐसी न्यूज़ आई है, एक ऐसा फैसला है जो आप लोगों को कुछ तो रिलीफ देने वाली है। उसी के साथ साथ बहुत सारे लोगों को ये सवाल भी था कि क्या ई एम आई इकतीस दिसंबर तक बढ़ सकती, तो उसके बारे में भी हम आज बात कर लेंगे। और आप लोगों को सबसे पहले एक बात बता दूँ, टेंशन लेने की बात नहीं, टेंशन आप लोगों की फिलहाल के लिए तो ख़त्म हो चुकी है, क्योंकि आज की इतनी बड़ी खबर है जो खबर आप सुन के कुछ ना कुछ आपको रिलीफ मिलने वाली है। तो दोस्तों चलिए मैं सीधा खबर के ऊपर आऊँगा, तो आप लोगों को बता देता हूँ यहाँ पे खबर क्या निकल के आ रही है। तो सबसे पहले आप देख सकते हो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट की जो आप देख सकते हो द इकोनॉमिक टाइम के ऊपर आज की न्यूज़ है। यहाँ पे आप देख सकते हो ब्रेकिंग न्यूज़ आई है, Supreme Court grant relief to borrowers extend loan moratorium period till September 28। यानी आप देख सकते हो 28 सितंबर तक आप लोगों को Loan Moratorium मिल चुका है। ओके, यानी अभी आप लोगों को सितंबर एटीन, अ, 28 तक यानी 28 सितंबर तक आप लोगों को टेंशन लेने की बात नहीं, तब तक तो आपको रिलीफ मिल चुका है। और उसके बाद का क्या तो आप लोगों को समझ में आ ही जाएगा कि आगे क्या होने वाला है। ओके, क्योंकि मे भी चांसेस है कि एक्सटेंड हो सकता है, नहीं हो सकता है। आप लोगों को बहुत सारी ऐसी चीज़ें देखने को मिली फिलहाल, अ, पिछले दिनों में कि loan restructuring होगा, ये होगा होगा, ऐसे बहुत सारी न्यूज़ आ रही है। तो देखते हैं फाइनल न्यूज़ क्या आएगी, फाइनल फैसला क्या आएगा, हमें फाइनल क्या करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो The Supreme Court on Thursday virtually extended the loan moratorium period till, uh, September 28, granting relief to borrowers by extending the interim order asking bank not to declare as a NPS account that are unable to make pay-, repayment. यानी जो भी borrower से, जो भी कर्जदार है, अपने बैंक को या NBFC कंपनी को यदि 28 सितंबर तक पैसे नहीं पे करता है तो उसको वो एनपीएस में नहीं आएगा। तो दोस्तों NPA means non performing asset होता है, ये बैंक का एक, गुपित वर्ड भी बोल सकते हो, बहुत सारे लोगों को इस चीज़ के बारे में पता नहीं होता, लेकिन एनपीए पता होता है। बैंक, जब हम बैंक के पास जाते हैं, बैंक हमें बोलते हैं कि आपका अकाउंट एनपीए में चला गया, लेकिन we doesn't know what is NPA. Okay, तो बहुत सारे लोगों को इस चीज़ के बारे में पता नहीं होता, तो इसके बारे में मैंने आप लोगों को इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया, अब एक बार जाके जरूर चेक कर लेना। तो दोस्तों अभी आप देख सकते हो दूसरी खबर निकल के आ रही है जो एक्सक्लूसिव है। यहाँ पे आप देख सकते हो सरकार कुछ नियमों को बदलने जा रही है, बदला नहीं है, बदलने के बारे में सोच रहे हैं। तो आप देख सकते हो सरकार बदलने जा रही है चेक बाउंस के नियम, जाने की कितनी राहत मिलेगी। तो दोस्तों Moratorium और ये जो पेंडेमिक चल रहा है उसको मद्देनज़र रखते हुए कुछ सरकार कुछ नियमों में बदल लाने की सोच रही है। तो आप यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूँ कि क्या बदलाव आ सकता है। तो दोस्तों यहाँ पे जो चेक बाउंसेस के आप लोगों के ऊपर क्राइम क्रिमिनल चार्जेस लगते थे, तो वो आप लोगों को भी अभी लगने के चांसेस कम है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को पता है कि इस पेंडेमिक की वजह से बहुत सारे बिजनेस ठप हो गए, बहुत सारे लोगों के रोजगार चले गए, बहुत सारे लोगों के पास जैसे कि ओला उबेर की आप टैक्सी की इसकी बात एग्जाम्पल देखें तो अभी बिजनेस तो उनका ठप है, उनका अभी loan का ईएमआई कैसे पे करेंगे। बहुत सारे लोगों के पास उन्होंने किस्तों से यानी loan पे कार ले रखे और वो उनका ईएमआई कैसे पे करेंगे, क्योंकि बिजनेस ही नहीं चल रहा, खाएंगे खाने को नहीं मिल रहा तो भरने का क्या। तो ये अभी लोगों के ऊपर अभी एक टेंशन है। तो दोस्तों टेंशन तो 28 सितंबर तक तो अभी ख़त्म है, लेकिन आप देख सकते हो केंद्र सरकार जल्द ही चेक बाउंस होने के अपराध की श्रेणी से हटा सकती है। वित्त मंत्रालय के अधीन डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विसेज ने इस संबंध में कैबिनेट सचिवालय को पत्र लिखकर ऐसा करने के लिए कहा है। यानी यहाँ पे अभी कहा है मीन्स हो ही जाएगा, लेकिन अभी वो हुआ नहीं। ओके, इस चीज़ पे ध्यान रखना। ऐसे बहुत सारे कंपनी एक्ट और ऐसे बहुत सारी चीज़ों को यहाँ पे बदलाव आने वाले हैं, तो इसकी भी न्यूज़ मैं आप लोगों को लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप यहाँ पे जाकर देख सकते हो। बहुत सारी ऐसी चीज़ें यहाँ पे बदलने जा रही है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये छोटी सी खबर, छोटी सी न्यूज़ में भी आप लोगों को बड़ा रिलीफ दे सकती है। तो इसलिए ये बनाने की सोचा कि शायद कुछ लोगों को इस पर रिलीफ मिल जाए, जो टेंशन में थे, जो इसमें थे, उनको लोगों को कुछ राहत मिल जाए, इसलिए वे Video बनाए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि Video आप लोगों को अच्छी लगी होगी। यदि Video अच्छी लगी तो Video को लाइक करें, कमेंट करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। कल फिर मिलेंगे एक नए Video के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, have nice day.